भागलपूर में कोरोना ने नई वेरियन के साथ दस्तक दे दी है पूरी सूबी में कोरोना की नई वेरियन का भी आगवन हो चुका है अभी से हमेश्यतर रहने की जरूरत है कोरोना इसकदर अपनी पेर पसार रहा है कि क्या कहें हो सकता है कई कार बाधिस हो सकते हैं भागलपूर और पटना में the corona का संक्रमन ठामनी का नाम नहीं ले रहा है राज्की बिविंजलों में 147 दिन के बाद ही 338 और पटना में 152 दिन के बाद बिविन इलाकों में 182 नई मरीज मिले हैं तो वही भागलपुर में 29 नई कोरोना मरीज मिले हैं देखें कोरोना की मार्त हम लोग पहले भी जेल चुके हैं और पहला वेव और दूसरा वेव दूसरा वेव तो आती खतरनाक जो है सावित हुआ था तीसरा हलके में चला गया और चौथा वेव जो है वो भी हलका ही है लेकिन संख्या में धिरेजरे बढ़ोतरी आ रही है पॉजिटिव के सिच की जैसा कि जीले में लगभग सुरुवाट में दो तीन केस होते थे एक हपते के बाद वह दस बारा हुए फिर पंदरा बीस हुए अब तीस के आसपास रोज कोरणा पॉजिटिव निकल रहे हैं और वो मरीज जो भरती हुए वो कोरोना कहके भरती नहीं हुए है उसमें अधिकांस उसमें 16 मरीज तो ऐसे होंगे जो किसी ना किसी ऑपरेशन के लिए बरती हुए और एक रूटीन टेस्टिंग के अंतरगत जो है उनको कोरोना पॉजिटिव पाया गया चुकि यहां हम ल बरती होते हैं तो उनके रूटीन टेस्ट में उनमें कुछ पॉजिटिव आया है तो ऐसे ही लोग को पॉजिटिव मिलाया है अब तक जो है इसमें तीन मौत की खबर है हम लोगों के यहां से लेकिन उसमें दो मौते तो ऐसे हैं कि जिनको पहले से आट-दस दिन से दूसर सिस्टम की बीमारी का इलाग चल रहा था नर्सिंग हों में और यहां आये तो यहां एक रूटीन टेस्टिम में यह पॉजिटिव मिले और तो इसलिए उनकी जान गई तब है कि यह जो हमारी टीम है गठिक वो डिसाइड करती है कि वो उसमें कोरोना का क्या इंवॉल्में स्रदी खांसी या बुखार या कोई भी पेन अब्डॉमेंग किसी भी तरह के लक्षन से वो भरती हुए हो और सीरियस होते जा रहे हो और उनकी मृत्यू हो गई लोग ऐसा अब तक नहीं हो है यह कहेंगे कि आप इसको हलके में नलें इसके बावजूद भी कि यह ज्याद परिवर्तन होता है जेनिटिक चेंज होता है तो जब तक परिवर्तन अगर हलके वेरियंट्स बन रहे हैं तो कोई बात नहीं है लेकिन कब खतरनाग वेरियंट्स निकल आएंगे यह किसी को नहीं पताया और उस समय स्थिति भ्याबा हो सकती है इसलिए कोरोना जब एक है और वैक्सिन का भी रॉल अच्छा रहा है जो लोगोने दो डोज लिये हैं उनको कम असर को रहा है अस्पताल में कैसी बेवस्ता की विए अस्पताल में तुम्हारे पास जब हम चार-चार-सो पॉरोना के रोगी तो उसको हम लोगों के पास सारी बेवस्ता थी तो आज भी वह सारी बेवस्ताइं हैं तब यह है कि अभी चुकि और अधर केसिश का लोट बहुत जादा है और पॉरोना उतना अधिक सक्री नहीं है तो हम लोगों ने पचास बेड फिर और रूटीन डूटी बना हुआ है तो आपना नहीं है रूटीन वेड़ीन